नमस्कार मैं हूँ ममता तिवारी और मॉर्निंग प्राइम टाइम के सबसे पसंदीदा शो स्पेशल रेपोर्ट में आपका स्वागत है आज आपको बताएंगे इरान और इसराइल यूद से जुड़ी हर अपडेट के बारे में तो एरान ने इसराइल पर ताबर तोड़ कई हमले किये हैं और दावा किया है कि ये तो अभी ट्रेलर है असलिए युद्ध अभी बाकी है ऐसे में अब सवाल ये है कि क्या अब होगा परमानू युद्ध तो इसराइल और इरान जन से पूरी दुनिया खौफ में आ चुकी है इरान ने पांच घंटे तक इसराइल पर मिसाल और ड्रोन हमले किये हैं इरानी जनरों का दावा है कि ये तो अभी ट्रेलर है युद्ध भी बाकी है और इस बीच कुछ रेपोच अब दावा किया जान रूस इरान के साथ युद्ध में कूद पड़ेगा देखिए ये रिपोर्ट इसराइल से युद्ध इरान के साथ रूस अगर इसराइल, अमेरिका, ब्रिट और पश्चम देश ये सोच रहे हैं कि हम इरान को अगले 48 गंटे में तबाह कर देंगे तो ये गलत फ्यमी वो जितनी जल्दी दूर कर सकते हैं कर ले क्योंकि कुछ खुफिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि राश्रपति पुतिन का रूस इरान का जंग में साथ बेने जा रहा है दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर अमेरिका, ब्रिटे और इसराइल मिलकर इरान पर हमला करते हैं तो रूस की घातक मिसाइलें, धून और लड़ाकू जहाज इरान को बचाने के लिए जंग में सीधे कूद पड़ेंगे. राश्वपती पोतिन ने इरान को खुफिया तरीके से पूरा वार प्लैन पहुचा दिया है. वश्य मीडिया के जानकारों के मताबिक इस्रेयल पर इरान का सीधा हमला साबित करता है कि इरान को रूस से हमले की हरी जंडी पहले ही मिल गई थी. अब सबाल उड़ता है कि रूस इरान को बचाने के लिए अमेरिका, ब्रिटन, इस्रेयल और नाटो देशों से जंग क्यों करने पर उतारो है? क्या इरान को बचाना रूस का मिशन बन चुका है? ज़रा देखिए, क्यों रूस इरान का साथ जंग में देने जा रहा है? दो साल से ज्यादा समय से चल रही रूस योकरेन जंग में इरान जम कर रूस का साथ दे रहा है. इसलिए अब रूस इरान का जंग में साथ देने के लिए तयार हो चुका है. एरान योकरेन यद में र्ूस को हजारों आति ढों, शाहिब 136, वहां से 10 जैसे ढों दे रहा है जसके जर्ये रूस योकरेन को जंग में रॉंद चुका है यहां तक की खुफिया रिपोर्ट में ये भी दावा किया गया है कि इरान ने रूस को यूकरेन जंग में अपनी घातक में साय ले तीन लाख तोप के गोले दस करोड गोलियां तक दी हैं और उसके बाद भी हजारों रॉकेट जंग का सामान रूस अभी भी भी भेज रहा है डेफेंस एक्सपोर्ट का दावा है कि पोतिन इरान के अहसान को दिल से मानते हैं और इरान से वफदारी दिखाते हुए अब जंग में इरान का साथ देने जा रहे हैं रूस के दम से ही इरान ने इस्रेल पर घातक हमले किया है और 330 मिसाइल और भूम से हमला किया है बरादरान व दूस्तान मान दर मनतगे के एलात मुद्धी अमरीका दर आन किशवर हा दाराई पाईगाह निजामी इस इलाम करदें के हदफ मा दर दफाए मश्रू सर्फन तन्बीह रजीम इसराईल हस्त इसराईल और इरान की जंग में दुनिया तेजी से बट रही है जहां रूस इरान के साथ खड़ा है तो वहीं अमेरिका, बिटे, फ्रांस समेथ तमाम पशिमी और नेटो देश इसराईल के साथ खड़े है अब जर आप ये भी जान लीजिए कि इरान के साथ मुस्लिम वॉल्ड के कौन-कौन से देश खड़े है और कौन से मुस्लिम देशों ने इरान के साथ गद़दारी किये पहले आप ये जान लीजिए कि जब इरान आधी रात में इसराईल पर भायानक हमले कर रहा था तो उस वक्त अरब देश जॉर्डन ने इरान के घातक हमलों को नाकाम करने के लिए क्या किया टाइमस अफ इसराईल ने इसराईली सेना के सूत्रों के हवाले से बताया है कि जॉर्डन के जट विमानों ने उत्तरी और मध्य जॉर्डन से होकर इसराईल की ओर जाने वाले दरजनों इरानी ड्रोन को मार गिराया है जॉर्डन की तरफ से इस्रेयल की मदद के लिए अपने जेट भेजना एक बड़ा कदम है इस्रेयली सूत्रों का कहना है कि इरान के ड्रोन जॉर्डन घाटी और हवा में उतारे गए थे और यरुशलम की ओर जा रहे थे लेकन उससे पहले ही जॉर्डन की फाइटर जेट्स ने इरान के ड्रोन को मार किराया इरान जॉर्डन की गद्दारी से बेहत नाराज है इस्रेयल की मदद करने के लिए इरान की IRGC ने जॉर्डन को धमकी दी है कि अगर वो इस्राइल की और मदद करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा एक पश्यमी न्यूज एजनसी ने इरान के सूत्रों के हवाले से दाबा किया है इरान की सेना जायोनी शासन के खिलाफ हमले के दोरान जॉर्डन की गदेविधियों की सावधानी पूरवक निगरानी कर रही है और अगर जॉर्डन हस्तक्षेप करता है तो इरान का अगला टार्गेट जॉर्डन होगा इस्रेल पर इरान के हमले के बाद से पूरे इरान में जश्ट मनाया जा रहा है इरान का दावा है कि उसने कई घंटे तक इस्रेल पर हमले किये लेकिन वहीं इस्रेल और अमेरिका का दावा है कि उसने इस्रेल के 300 से ज़ादा ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया है जरा देखिए इरान के कितने ड्रोन और मिसाइले तबाह हुई है इरान ने इस्रेल पर करीब पांच घंटे तक हमला किया इस्रेल पर इरान के हमले की दौरान अमेरिकी सेना ने 70 से जादा ड्रोन और कम से कम 3 बैलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया है जबकि एरान की 30 क्रूज मिसाइले एक भी इस्रैली एर स्पेस में नहीं घुस्पाई, 30 में से 25 मिसाइले तबाह कर दी गई, एरान की 120 बैलेस्टिक मिसाइले दागी गई, जिने तबाह करने का दावा किया गया है। लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि एरान की कुछ बेलेस्टिक मिसाइलों ने इस्राइल के निवात्म ऐर बेस में गिर गई थी इस्राइली सेना निमाना है कि उसे मामूली नुकसान हुआ है कुल मेलाकर एरान के 320 ड्रॉन और मिसाइलें तबा हुई एरान नेखाया ट्रेलर इस्राइब तो अभी बाकिये पिछले कुछ घंटों में जो हालात पश्शिम एशिया में जंग से बने हैं उससे ऐसा लग रहा है कि अमेरिका, बिटन जंग में सीधे तोर पर कूट पड़े हैं इस्राइल भी इरान पर जवावी हमले की तैयारी कर रहा है इस्राइल के पिम बेनियमिन नेतनियाहू फाइटर जेट एफ-15 बेस का दोरा कर चुके है नेतनियाहू भले ही इरान को तबाही की धंटियां दे लेकिन जो हालात इस वक्त चल रहे हैं वो बेहत खदरनाक है ज़रा देखिये इरान क्यों कह रहा है अभी तो ट्रेलर देखा है युद्ध तो होना अभी बाकी है इरान को अपनी मिसाइल और रोन ताकत पर जबरदस्ट भरुसा है और इसलिए वो अमेरिका से कह रहा है कि हमारे और इस्रेल के बीट चल रही जंग से दूर हो जाओ ज़रा देखिये कैसी है इरान की हवाई हमले की ताकत इरान के पास नो ऐसी बैलेस्टिक मिसाइल्स हैं जो हजारों किलोमेटर दूर इस्रेल पर हमला बोल सकती है इन मिसाइल में अगर सबसे ख़तरनाक मिसाइल की बात की जाये तो वो है सेज़ ये मिसाइल 17,000 किलोमेटर प्रती घंटे की तेजी से 2500 किलोमेटर दूर हमला कर सकती है तो वहीं खीबर मिसाइल की मारफशमताग 2000 किलोमेटर है इसके साथ ही हज कासेन की अटैकिंग रेंज 1400 किलोमेटर है इरान के पास क्रूज मिसाइल भी है जो न्यूकलियर पावर से लहस है इसके रेंज 3000 किलोमेटर है इरान ने अपने ड्रोन के जखीरे में भी खास काम किया है पूरे मेडलिस्ट कशे तरकिबाद की जाय तो ऐरान अधिगाती ब्रॉन का सबसे बड़ा नर्माता है ऐरान के पास मोहाज़ 10 नाम का धातक ब्रॉन भी है जसकी रेन, वो हजार किलो मीटर है तो वही मोहाज़ 10 अपने साथ 300 किलोगरम का ब्रॉन तक ब्रॉन तक ब्रॉन तक ब्रॉन जाज़ा सकता है अमश एरान पत्का बमतकफा नगद इसराईल वशिगरा योतर मेड़ूश्मौट इयूमी मसुगीं शोनीं अईयूम ऐरानी पगश अता अलियूनות अवीरित वाट तकनोलोगित शल बशिलूव कौलिट्सिया लोगमत चज़का शियाखद इर्टो एत रुबाम हमकरिया शिल ऐयूमी अब ऐसे हालात मेगर ऐरान रुस के साथ सीधे जंग में पूट पड़ता है तो फिर अमेरिका बिटन मिल कर भी इस्रैल को इरान से बचा नहीं पाएंगे अब देखना होगा इरान का अगला कदम क्या होगा और इस्रैल इरान के हमले का बदला कैसे लेता है चोंकि रुस अब इरान के साथ चट्टान बन कर खड़ा हो गया है पूरा तो अभी इरान के हमले के कुछी गंटे गुजरे हैं और उधर इस्रैल ने इंतकाम लेना शुरू कर दिया है IDF यानी इस्रैल डिफेंस फोर्स ने लेबनान में इस्बल्ला के अतियारत डीपो को बारूदी दमाके से नेस्ता नाबूत कर दिया है इस्रैल ने पूरी फोर्स के साथ इरान और उसका साथ दिले दुश्मनों को सबक सिखाने का एलान भी किया है और इस्रैल के रख्षा मंत्री ने अपने बहुत बड़े बयान में कहा है कि मामला अभी खतम नहीं हुआ है देखे रेपोर्ट 48 गंटे यही डेड्लाइन है युद्ध की आर पार के युद्ध की इस्रैल अपने दुश्मनों को वक्त बता कर मारता है समहलने का मौका भी नहीं देता है हमास के हमले के महज 72 गंटे बाद इस्रैल ने ऑपरेशन शुरू कर दिया था लेकिन इरान के पास उतना टाइम भी नहीं है क्योंकि रेडी हो गई मिसाईल 48 गंटे में बदला लेगा इस्रैल तेहरान में जैरीकों का धमाका इरान का बचना ना मुमकिन मोसाद का ओपरेशन घर में गुस कर बदला 48 गंटे बाद खाड़ी में एट्मी यलकार इरान ने बारूदी ट्रेलर दिखाया है इस्रैल इंतकाम की पूरी पिक्चर के लिए तयार है इरान ने ड्रोन और मिसाईल की पावर दिखाई है इस्रैल एर पावर का मोस्ट शौकिंग शो दिखाएगा इरान ने इस्रैल पर हमले की हिमाकत दिखाई है इसरेल इंतकाम का इतिहास दोहराएगा ये युद्ध अब किसी के रोके नहीं रोक सकता ये बारूदी विद्भन्स अब किसी के टाले नहीं टल सकता क्योंकि ये युद्ध इसरेल के वजूद का है क्योंकि ये युद्ध एक ऐसे मुल्क के खिलाफ है जिसे इसरेल का इस दुनिया में होना ही बरदाश्ट नहीं सही समझ रहे हैं इरान को इस धर्ती पर इसरेल की मौझूद की खटकती है इसलिए ये जंग आर पार के मोर तक जाए की इसरेल इसके लिए तयार बैठा था मौका इरान ने दे दिया है तीन सो विस फोटक हथियारों से हमला कर इरान ने इसरेल को युट के मैदान में बुलाया है दुनिया जानती है कि जब भी इसरेल जंग शुरू करता है तो खत्म अपनी शर्तों पर करता है इसरेल क्या क्या करने जा रहा है तेहरान में टेरर क्यों है इसरेल तकराव की लास्ट स्टेज क्या होगे? इसकी अठकलों ने दुनिया भर को थर्रा दिया है इसरेल के हथियारों की काट किसी के पास नहीं है इसरेल जैसे सोलजर बहुत कम सेनाओं के पास है इसरेल के सबसे खुखार और शातिर खुफिया कमांडो मुसाद भी जंग के लिए तयार है इसरेल फुल पोर्स में अटैक मोड में आने वाला है इरान के पास डेडलाइन भी महद 48 घंटे की है इस टाइम लाइन के बाद क्या हो सकता है? इसे समझना है तो पहले ये जानिये कि इसरेल के लिए इरान को निशाना बनाना कोई आसान काम नहीं ऐसे हालात में इसरेल इरान को सबक कैसे सिखाएगा? ये युद्ध हुआ तो लड़ा कैसे जाएगा? जबाब सीधा है युद्ध तक निका होगा लंबी दूरी तक मार करने वाले हथियारों की तकर होगी युद्ध के नतीजे आस्मानी लड़ा के ही तै करेंगे दुनिया का सबसे खादक जंगी जट माना जाने वाला ये Made in America F-35 इसरेल के पास है F-35 Stealth Fighter के खास्यते देखिए F-35 2000 किलोमेटर प्रती घंटी के रफदार के साथ उडान भर सकता है F-35 वार्टिकल टेक ओफ लैंडिंग में सक्षम F-35 कोई भी रेडार इसे नहीं पकड़ सकता F-35 किसी भी मौसम में उडान भर सकता है F-35 जमीन हवा में टार्गेट को नश्ट करने में सक्षम F-35 910 किलो के 6 बंब लेकर उड़ सकता है F-35 का बेडा इरानी तबाही का सबब बन सकता है वहीं इरान जिस मिसाइल पावर की धोश जमाता है उसके मामले में इस्रेल भारी पड़ता है इस्रेल की एक मिसाइल ही इरान में खोनी को अराम मचा सकती है इस्रेल ने इस मिसाइल पर 1960 के दशक में काम शुरू कर दिया था मिसाइल का नाम वेस्ट बैंक में मौजूद बाइबिल शहर के नाम पर रखा गया था जैरीको बैलेस्टिक मिसाइल शुरू में फ्रांसीसी एरोस्पेस कमपनी दसॉल्ट की सहयोग से बन रही थी बाद में इसरेल ने इसे अपने दम पर तयार किया मौजूदा समय में जैरीको बैलेस्टिक मिसाइल के तीन सिस्टम इसरेल के पास है इसकी क्षम्दा 48-65-100 किलोमीटर तक है पूरा इरान इसरेल की एक मिसाइल की जद में है यानि ट्रिगर तेल अवीब में दबेगा और बारूदी जलजला इरान में उठेगा अपनी धर्ती से इरान को दहलाने तक ही इसरेल नहीं रुकेगा इरान में घुस कर भी इसरेल सेन ने ओपरीशन को अंजाम देगा हलाकि इसका स्टाइल अलग हो सकता है जैसे कि इसरेल ने ओपरीशन उपीरा चला कर इराक के परमाणू रियक्टर पर हवाई हमला कर उसे पूरी तरह से तबाह कर दिया है इराक के ओसी राक परमाणू रियक्टर खत्म करने के लिए इसरेल ने F-16 जेत उड़ाये थे ऐसी इसरेल के सबसे घातक लड़ाके हैं मुसाद एजेंट जिनका दुनिया भर में डंका बचता है मुसाद एजेंट्स ने ये ओपरेशन अंजाम दिया था मुसाद एजेंट के ओपरेशन से इरान किस कदर खौफ खाता है इसकी एक मिसाल 2018 में भी देखी थी जब तेहरान में घुसकर मुसाद एजेंट ने 32 अलमारियों में छिपा कर रखे गए इरान के न्यूकलियर प्रोग्राम के डॉक्युमेंट हासिल कर लिये थे इरान के इतिहास में इसे अब तक का सबसे बड़ा जटका माना जाता है मुसाद एजेंट अपने दुश्मन के खात्मे तक उसका पीछा करते हैं दुश्मन को तब तक मारते हैं जब तक वो दम नहीं तोर देता वार फ्रंट पर मुसाद एजेंट इरान के लिए सबसे बड़ी चुनौती बनने जा रही है इसके साथ दूनों देशों में फुल फ्लेश्ट गौर की नौबत आने पर कई और फर्क साफ़ जैसे इरान के पास भले ही पूरे मिडल इस्ट में सबसे बड़ी सेना है और इरबैटल के तमाम भथ्यार रेपलब कर लिए गए हैं लेकिन इसरेल के मुकाबले उसके सैन एक ट्रंड नहीं है एरानी सेना की जो सबसे बड़ी कमजूरी है वो उनकी एरफोर्स है एरान की एरफोर्स इसरेल के मुकाबले कहीं नहीं ठहर दी इरान की ज्यादत तर एरक्राफ्ट 1941 से 1989 के बीच के हैं कई विमान तो अब ढंक से चलते भी नहीं क्योंकि उनके स्पेर पार्ट्स ही नहीं मिलते इरान ने आखरी बार 1990 के दशक में रूस से कुछ एरक्राफ्ट खरीदे थे लेकिन वो भी पूरी तरह operational नहीं है इसी तरह इरान के टैंक से लेकर बक्तरबंद गाड़ियां भी बहुत पुरानी हो चुकी है Modern Warfare में टेक्नलोजी का सबसे बड़ा रोल है इसरेल इस मामले में इरान से कोसों आगे है इरान के पास भले ही नंबर हो लेकिन टेक्नलोजी और इंटेलिजन्स के फ्रंट पर इसरेल दुनिया में सबसे आगे है लेकिन इरान को बेहद कमजूर समझना भी इसरेल की बड़ी भूल साबित हो सकती है इसलिए पश्यमी देश खास कर अमेरिका और इसरेल इन्हें कभी खत्म नहीं कर पाए हाना कि पश्यमी देशों ने इरान पर बहुत कड़े प्रतिबंध लगा रखे है इसी वज़े से इरान टैंक और फाइटर जेट को डेबलप करने में खास सफल नहीं हो पाया लेकिन इरान की मेसाइल पावर बेजोड है लेकिन इसरेल जब किसी दुश्मन पर अटैक करता है तो हर हथियार का इस्तिमाल करता है हर हथियार मतलब हर हथियार मुम्किन है कि एरान से आर पार की नौबत आये तो इसरेल एटमी हथियारों के धमाके भी शुरू कर दे क्योंकि एरान से युद में जीत पारंपरिक हथियारों के दम से हासिल होती नहीं दिख रही कटर दुश्मन दोनों मुलक आखरी सांस तक जंग जीतने की कोशिच करेंगे ऐसे में किसी भी वक्त परमारू हथियारों के बटन दब सकते हैं अगर ऐसा हुआ तो ये विश्व युद का आगाज होगा क्योंकि एक तरफ मुस्लिम वॉल्ड की ताकत है तो दूसरी तरफ नैटो जैसे संगठन का पावर है जाहिर है नियोकलियर युद के खत्रे को अब टाला नहीं जा सकता क्योंकि इस्रैल इंतकाम लेने के लिए कोख्यात है इस्रैल जब भी बदला लेता है तो एक नया इतिहास रचता है चोड़ ये वक्त एक छोड़े सब्रेका है फोरान हाजर होते है इस वक्त इस्रैल ने एरान के हर बड़े मिलिटरी वेस को अपने टार्गेट पर लखा हुआ है और उसने अटाक के लिए अपनी टाइगर फोर्स भी तैनात कर दी है और तैयार करती है अब फैसला है नितने अनाहू को देना है और इस्रैल को अपने किस हत्यार पर सबसे ज़्यादा भरोसा है ये जानकर एरान भी हैरान है देखे रपो पश्यमेश्या के आसपास समंदर इस वक्त उबल रहा है इस्रैल जवाब देगा इसका सब को यकीन है फारस के खाड़ी में कुछ बहुत बुरा होने वाला है उबलते समंदर में डाले गए युद्ध वाले तेजाब का असर दिखने लगा है चार देशों के नाम दिये जा रहे हैं ये है इरान, इस्रैल, अमेरिका और रूस इरान के समंदर में बहुत बड़ी साज़श अप्रैल के महीने में ही एक बड़ा युद्ध करवा सकती है क्या अप्रैल के महीने में इरान और इस्रैल के बीच बड़ा युद्ध होने वाला है और इसमें अमेरिका भी शामिल होने जा रहा है ये है इस्रेल का F-35 फाइटर चेट युद्ध के लिए बेचान बैठा यही है असली दिमा जिसे इस्रेल ने बड़े मिशन के लिए रेडी कर दिया है ये दुनिया का सबसे सीक्रेट और सबसे घादक फाइटर है जिसका मुकाबला शायद ही दुनिया का कोई और फाइटर आज की तारीक में कर पाएगा इस्रेल ने अपनी F-35 स्टेल्थ जेट वाली फोर्स को इरान पर हमले के लिए पूरी तरह तयार किया हुआ है F-35 अमेरिका का स्टेल्थ फाइटर जेट है जो रेडार की पकड़ में नहीं आथा यही इसकी सबसे वड़े खास्यत है F-35 के अधित्व रफ्तार करीब 2000 किलोमेटर प्रति घंटे है न दुश्मन का विमान इसे देख पाता है ना ही उसके रेडार इसे ट्रैक कर पाते है यही वज़े है कि F-35 इरान पर अगर हमला करता है तो इरान के लिए इसे ट्रैक करना मुश्किल हो जाएगा दुश्मन के ठिकानों के करीब पहुँचकर यह बिना ट्रैक हुए हमला कर सकता है इसरेल के पास 49 F-35 फाइटर जेट है अमेरिका के पास भी ऐसे करीब 500 विमान है अमेरिका अपने बहुत से F-35 विमानों को खाड़ी के इलाके में भी तैनात रगता है इस विमान को रोपने की ताकत इरान के पास नहीं है लेकिन इरान की छोटी लेकिन और चलिए इस बुलिटर में फराल के लिए बस इतना ही बाकिया ने खबरों के लिए बने रही है हमारे साथ नमस्कार